जय श्री कृष्ण साथियों, हम आपका बहुत बहुत स्वागत करते हैं आपके अपने YouTube channel Yogesh Kumar Lok Sabha classes पर। आज हम जीन पियाजे से संबंधित कंसेप्ट लेकर आए हैं जो बहुत ही महत्वपूर्ण है आपकी परीक्षा की दृष्टि से। आने वाली परीक्षाओं में जैसे super TET, C TET, UP TET व अदर टेट परीक्षाओं में साथियों इस जीन पियाजे से तीन या चार मार्क्स का जरूर पूछा जाता है। आइए अब हम शुरू करते हैं, परंतु इससे पहले यदि आपको आपका हमारा चैनल अच्छा लगे तो इसे सब्सक्राइब, एक लाइक ज़रूर कर देना साथियों। आइए शुरू करते हैं। जीन पियाजे का संज्ञानवादी सिद्धांत या संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत। इस संज्ञानवादी सिद्धांत को संज्ञानात्मक विकास का सिद्धांत भी कहते हैं। जीन पियाजे स्विट्जरलैंड के एक मनोवैज्ञानिक थे साथियों। प्रयोग किया, ये प्रयोग किस पर किया इन्होंने? शून्य से पंद्रह वर्ष तक के बालकों पर, यानी जन्म से पंद्रह वर्ष तक के बालकों पर। उन्होंने अपने स्वयं के बच्चों को अपनी खोज का विषय बनाया। बच्चे जैसे जैसे बड़े होते गए उनके मानसिक विकास संबंधी क्रियाओं का वे बड़ी बारीकी से अध्ययन करते गए और उन पर यह निष्कर्ष निकाला और संज्ञान संज्ञानात्मक विकास सिद्धांत प्रतिपादित किया। संज्ञानात्मक विकास का अर्थ क्या होता है साथियों? बच्चों के सीखने और सूचनाएं एकत्रित करने के तरीके से है। संज्ञानात्मक विकास का अर्थ होता है बच्चों के सीखने और सूचनाएं एकत्रित करने से होता है। अब इसमें वृद्धि किस चीज़ की होती है? इसमें वृद्धि प्रत्यक्षीकरण, भाषा, चिंतन, स्मरण शक्ति और तर्क शामिल होते हैं साथियों। पियाजे को आधुनिक बाल विकास और मानव संज्ञान विकास के सिद्धांतों का पितामह या जन्मदाता भी कहा जाता है। विकासात्मक मनोवैज्ञानिक के प्रतिपादक या जनक जीन पियाजे ही हैं साथियों। इस सिद्धांत का महत्व साथियों आधुनिक बाल विकास पर अधिक बल या प्रभाव डालता है। मानव संज्ञान विकास का सिद्धांत, the theory of cognitive development. पियाजे ने इसको फोर स्टेज यानी चार अवस्थाओं में बांटा है। इसमें से प्रथम स्टेज यानी प्रथम अवस्था संवेदी पेशीय इंद्रिय जनित अवस्था या सेंसरी मोटर स्टेज साथियों।
इसमें संवेदी या सेंसरी मोटर स्टेज में शून्य से दो वर्ष तक या जन्म से चौबीस माह तक होती है। यह बालकों में शून्य से दो वर्ष या जन्म से चौबीस माह तक होती है। इस अवस्था में शिशु अपने संवेदनाओं व शारीरिक क्रियाओं द्वारा सीखता है। नेक्स्ट, वह अपने बड़ों को देखकर, सुनकर, स्पर्श करके, छू करके ज्ञान को ग्रहण करता है। नेक्स्ट, शिशु अपने हाथ पैर चलाना, बोलना सीखता है। यह अवस्था शिशु के प्रभावी विकास की अवस्था होती है। नेक्स्ट नंबर टू, प्राक् संक्रियात्मक अवस्था या पूर्व संक्रियात्मक अवस्था, प्री ऑपरेशनल स्टेज। इस स्टेज, यह स्टेज दो से सात वर्ष तक होती है। इस स्टेज के दो प्रावस्थाएँ होती हैं। फर्स्ट, प्राक् संप्रयात्मक अवधि या अवस्था, प्रीकंसेप्शनल पीरियड, इसको प्रीकंसेप्शनल पीरियड भी कहते हैं। यह अवस्था दो वर्ष से चार वर्ष तक की होती है। इस अवस्था में शिशु बालक सूचककर्ता यानी सिग्निफायर्स विकसित कर लेता है। नेक्स्ट, खिलौने व अनुकरण के माध्यम से ज्ञान ग्रहण करता है। इसकी सेकंड स्टेज यानी अंतर्देशी अवधि, इंटेटिव पीरियड, यह अवस्था चार वर्ष से सात वर्ष तक होती है। इस अवधि में बालकों में चिंतन एवं तर्कणा रीजनिंग पहले से अधिक परिपक्व यानी मैच्योर हो जाती है। बालक अक्सर लिखना, गिनती, रंगों की पहचान करना आदि सीख जाता है इस अवस्था में। नेक्स्ट नंबर थर्ड है मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, ठोस संक्रियात्मक अवस्था यानी स्टेज ऑफ कंसंट्रेट ऑपरेशनल। यह अवस्था सात वर्ष से बारह वर्ष तक होती है। इस अवस्था में बालक ठोस वस्तुओं को देखकर मानसिक चिंतन करने लगता है। नेक्स्ट, चिंतन की शुरुआत इसी अवस्था में हो जाती है। नेक्स्ट, चिंतन मूर्त यानी प्रत्यक्ष वस्तुओं तक ही सीमित रहता है। नेक्स्ट, इसके अलावा बालक अंतर करना, सुनना, करना, देखना, तारीख, महीना आदि बताने में योग्य या परिपूर्ण हो जाता है और अपलटावी गुण का विकास इसी अवस्था में होता है, यानी अपलटावी गुण का विकास शुरू हो जाता है।
नेक्स्ट नंबर फोर, औपचारिक संक्रियात्मक अवस्था या अमूर्त या तार्किक अवस्था, स्टेज ऑफ फॉर्मल ऑपरेशंस। इस अवस्था में यह अवस्था 12 से 15 वर्ष तक या 12 वर्ष से वयस्क अवस्था तक यानी मैच्योरिटी तक होती है। इस अवस्था में बालक या किशोर मूर्त के साथ अमूर्त चिंतन करने लगता है। वह कल्पना, निरीक्षण, समस्या का समाधान करना, चिंतन करना आदि मानसिक योग्यताओं को विकसित कर लेता है। इस अवस्था में अपलटावी गुण अति प्रभावित हो जाता है। जैसे चार प्लस तीन बराबर सात, बच्चे को कहा जाता है कि इसे जोड़िए चार प्लस तीन बराबर सात, और वही संख्या उसे पलटकर थ्री प्लस फोर बराबर कहा जाता है तो उसको भी वो सेवन ही कहता है। इस प्रकार से वह अपलटावी गुण में परिपक्व इस अवस्था में हो जाता है। नेक्स्ट, यहाँ पर पियाजे के सिद्धांत के संप्रत्यों में प्रमुख यानी कंसेप्टों में कुछ प्रमुख हैं जो अक्सर इससे प्रश्न बनते हैं साथियों। परीक्षाओं में से कम से कम एक या दो प्रश्न जरूर बनता है। फर्स्ट, निर्माण और खोज यानी कंस्ट्रक्शन इन्वेंशंस, जहाँ पर ये मिलेगा तो ये पियाजे का ही सिद्धांत होता है। नेक्स्ट, कार्य क्रिया का अर्जन यानी एक्विजिशंस ऑफ ऑपरेशंस। नेक्स्ट, सात्मीकरण एसिमिलेशंस। नेक्स्ट, व्यवस्था तथा संतुलन स्थापित करना एकोमोडेशंस एंड इक्विलिब्रियम्स। ये पॉइंट जहाँ पर होते हैं तो वहाँ पर पियाजे का ही सिद्धांत होता है। नेक्स्ट, अनुकूलन एडोप्शंस। अनुकूलन साथियों जंतुओं का या किसी जीव का वातावरण के अनुसार ही ढल जाना अडॉप्शंस कहलाता है। ये बहुत ज़्यादा पूछा जाता है। नेक्स्ट, संरक्षण माइजर्वेशंस। Seventh, X schemes. Eight, schema, very very important साथियों, ये C.TET में कितनी बार आ चुका है। स्कीमा किसकी अवस्था होती है? पियाजे के सिद्धांत की, ये पूछा जाता है। विकेंद्रीकरण या विकेंद्रण डिसेंट्रिंग। नेक्स्ट, साम्य धारा इक्विलिब्रियम। साथियों ये पियाजे के सिद्धांत के कुछ कंसेप्ट या संप्रदाय थे, इनमें से कम से कम तीन या चार क्वेश्चन बनते हैं। बाकी इसका जीवन परिचय है उससे भी पूछा जाता है। दैट्स ऑल साथियों, यदि आपको यह वीडियो अच्छा लगा है तो इस वीडियो को लाइक और सब्सक्राइब जरूर कर देना। मिलते हैं अगले वीडियो में दूसरे मनोवैज्ञानिक के साथ।